दोस्तों, आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं एक ब्रिटिश ऑथर Rudyard Kipling की एक नोवेल किम। दोस्तों, किम एक बहुत ही फेमस नोवेल है जो कि नेट के एग्जाम के लिए पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, आज से हम लोग इसको शुरू करने जा रहे हैं, इसके कुछ पार्ट्स बनेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग नोवेल है, आपको बहुत मज़ा आएगा सुनने में। शुरू करते हैं। ये कहानी है एक बच्चे की जिसका नाम है किम्बॉल ओहारा, जिसका जन्म हुआ है लाहौर में, जो उस वक्त पंजाब का हिस्सा था लेकिन आज पाकिस्तान में है। अब किम यहाँ पर पैदा तो हुआ, लेकिन ये एक अंग्रेज़ है, एक ब्रिटिशर है, एक अंग्रेज़ का बच्चा, लेकिन पाकिस्तानी बच्चों के साथ खेलता है, उर्दू में बोलता है। कुल मिलाकर ये खुश है पाकिस्तानी होकर। इसकी माँ एक नर्स मेड थी, फादर एक लो रैंकिंग के ऑफिसर थे इंडिया में जो आयरिश रेजिमेंट थी उसमें। लेकिन इसके फादर को एक बहुत बुरी लत थी अफीम की, जो किम के बड़े होते होते उन्हें खा गई। वो गुजर गए और किम हो गया अनाथ। न जाने कैसे कैसे काम करके इसने अपनी ज़िंदगी जी। और जो औरत किम को पाल रही थी वो चाहती थी कि किम यूरोपियन कपड़े पहने, एक यूरोपियन है तो यूरोपियन की तरह रहे। लेकिन किम जिद करके कहता कि मुझे दूसरे बच्चों की तरह रहना है, पाकिस्तानी बच्चों की तरह। किम अपने दोस्तों के साथ बहुत खुश था। तभी एक दिन खेलते खेलते ये अपने दोस्तों के साथ पहुंचा लाहौर के एक लोकल म्यूजियम के बाहर, जिसका नाम था वंडर हाउस। वहां इनको एक आदमी मिला जो कि एक लामा था। उसने इनको बताया कि मैं एक बुद्धिस्ट लामा हूं, तिब्बत से आया हूं और अभी अपनी तीर्थ यात्रा पर निकला हूं। किम उसे म्यूजियम के मालिक के पास लेके गया। उसने म्यूजियम के मालिक को बताया कि मुझे चार होली साइट्स पर जाना है बुद्धिज्म की। मैंने रास्ते पर अलग अलग टाइप के लोगों को देखा है भगवान बुद्ध भगवान बुद्ध की पूजा करते हुए। दरअसल वो पूजा नहीं करते, वो धोखा देते हैं, फेक स्टैच्यूज बनाए बैठे हैं। मैं एक मकसद पर निकला हूँ कि एक रिवर है, रिवर ऑफ एरोज, वहाँ पर मेरा मकसद पूरा हो जाएगा, मुझे मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी, मैं जीवन मरण की साइकिल से फ्री हो जाऊँगा, इसलिए मैं बनारस की तरफ जा रहा हूँ। तो उस लामा को खाने पीने के लिए मिल गया, उसने अपने बैग में भर लिया और जाने लगा। किम ने अब लाहौर की गली गली नापी हुई थी, उसने खुद से खाना पीना मांगा लोगों से और इस लामा को दिया। और आखिर में इसके मन में जो इच्छा थी वो इसने सामने रखी कि मुझे अपना चेला बना लो, मुझे आपके साथ चलना है, मुझे अपना चेला बना लो। लामा मान गया और ये दोनों बनारस चलने लगे साथ में। अब क्योंकि किम अनाथ था, इसको रोकने टोकने वाला कोई था नहीं, तो ये लामा के साथ चल दिया और ये अपने दोस्त महबूब अली के पास में लेकर आया लामा को, ताकि वो लोग रात गुजार सके। महबूब अली बोला, भाई तू बनारस तो जा ही रहा है, तो रास्ते में अम्बाला सिटी पड़ेगी, वहाँ पर एक आर्मी के ऑफिसर को मेरा एक मैसेज दे देना। कोई कोड टाइप का बताया था, मैसेज दिया था। महबूब अली को लगा कि ये तो बच्चा है, ऊपर से लामा इसके साथ है, तो किसी को इस पर शक नहीं होगा, कोई इसे पकड़ेगा नहीं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस महबूब अली के बड़े पंगे हैं, तो अच्छा हुआ रात में ही किम वहाँ से जल्दी से जल्दी निकल गया लामा को लेकर। और ये दोनों रेलवे स्टेशन पर पहुंचे। किम अपने और लामा के लिए एक टिकट खरीदने लगा, दो टिकट खरीदने लगा। तो टिकट देने वाले बाबू ने इसको लूटने की कोशिश की, लेकिन किम बड़ा स्मार्ट था। उसने एक अम्बाला की टिकट कटाई, एक अमृतसर की टिकट कटाई।
लामा बड़ा डरा हुआ था क्योंकि रेलवे स्टेशन पर वो पहले आया नहीं था, यहाँ की आवाज़ों से डरा हुआ था और कभी किसी ट्रेन में सफ़र नहीं किया था। और ट्रेन भी भीड़ से भरी हुई थी खचाखच। इस ट्रेन में सिख थे, जाट थे, एक बैंकर भी था। ट्रेन पूरी भरी हुई थी और वो लोग आपस में बातें कर रहे थे क्योंकि चुप तो कोई रहता नहीं है ट्रेनों में। फिर ट्रेन पहुंची अमृतसर। वहाँ पर टिकट चेक हुई, टिकट चेकर आया। उसने अमृतसर की टिकट अपने पास रख ली किम ने, और अम्बाला वाली टिकट दे दी लामा को। अम्बाला आगे था और अमृतसर पहुँच चुकी थी। टिकट चेकर ने किम की टिकट चेक की। टिकट चेक की तो कहा कि तुम्हारा स्टेशन आ गया, उतर जाओ। अब वो उतरना नहीं चाह रहा था, आगे जाना चाह रहा था, तो टिकट चेकर ने कहा कि उतरो। अब वहाँ पर लोगों को किम पर दया आ गई और उन्होंने किम को पैसे और खाना दोनों दे दिए और ये अपने आगे की जर्नी करने लगा। मैंने कहा था ना ये स्मार्ट है, लामा के साथ में आगे की जर्नी करने लगा। अब ये लामा ट्रेन में सबको बौद्ध धर्म के बारे में बताने लगा। अब पैसेंजर्स कुछ जानते नहीं थे बौद्ध धर्म के बारे में, बिलीफ्स के बारे में, तो वो लोग इसे पागल समझने लगे। अब ट्रेन में सफ़र करते करते इस लामा को लग रहा था डर, क्योंकि ट्रेन बहुत ही स्पीड से चल रही थी और नीचे से बहुत सारी नदियाँ गुजर गई। इसे ऐसा लगा कि कहीं ये इसकी वाली नदी तो नहीं थी, रिवर ऑफ एरोज, जिस पर इसको मोक्ष की प्राप्ति होगी। अब एक किसान की बीवी भी बैठी थी ट्रेन में। वो लामा की बातों से बड़ा इंप्रेस हुई। उसने कहा कि मेरा घर अम्बाला में ही है, तो आप दोनों मेरे घर चलकर रुकिए। ऑफर दिया किम और लामा को। अब किम और लामा पहुंचे उस किसान के घर पर। किम वहां पहुंचते ही, अम्बाला पहुंचते ही किसी जेम्स बॉन्ड की तरह महबूब अली का मैसेज उस अंग्रेज के पैरों में फेंक दिया। उस अंग्रेज़ ने बदले में उसे पैसे दिए और मैसेज का मतलब ये था कि उनको अपनी फोर्सेस को नॉर्थ की तरफ भेजना है। कि उनको ज़्यादा देर नहीं लगी ये समझने में कि महबूब अली ने इसको जो मैसेज दिया था वो कोई छोटा मोटा मैसेज तो था नहीं, कोई सीरियस न्यूज़ थी, शायद कोई लड़ाई होने वाली है। खैर, उस किसान के घर में रहते रहते किम और लामा मिले एक हिंदू पुजारी से। उस पुजारी ने लामा के बिलीव्स पर बड़ा यकीन किया, बहुत इम्प्रेस हुआ। और किम बहुत स्मार्ट है, मैंने आपको बताया था। रास्ते में कोई भी लामा को परेशान करता था ये बोलता था ये एक पवित्र आत्मा है और पवित्र आत्मा को सताओगे तो नरक में जाओगे, तो कोई इसको छेड़ता नहीं था लामा को। रास्ते में कोई सांप दिखता है तो किम उसे मारने जाता है, लामा बोलता है कि नहीं, इसे मत मारो, इसे अपनी ज़िंदगी जीने दो, ये इसकी ज़िंदगी है। किम को पता नहीं क्यों ये लामा की बातें बहुत ही अच्छी लगती थी, इसलिए शायद ये इसके साथ में था। लामा हर नदी को चेक करता कि कहीं ये रिवर ऑफ एरो तो नहीं है जहाँ इसे मोक्ष की प्राप्ति होगी। रास्ते में ये दोनों कई जगहों पर रुके और इसने किम ने अपनी कहानियाँ सुनाई लाहौर की। अगले दिन एक सिपाही आया इनके पास में, किम और लामा के पास में, एक ओल्ड सिपाही। उसने जीटी रोड के बारे में इनको बताया कि ये जीटी रोड है, ये सीधा बनारस जाती है। फिर बातें करते करते ये पहुंच गए जीटी रोड पर।
उस बड़ी सी रोड पर इन्होंने देखा कि एक आदमी अपने घोड़े को चाबुक से मार रहा था। लामा को इस घोड़े पर दया आ गई। वो घोड़े को सहलाने लगा। सिपाही ने घोड़े के मालिक पर चिल्लाना शुरू कर दिया कि तुम्हें शर्म नहीं आती, क्यों मार रहे हो इस बेचारे घोड़े को? इसके बाद किम और लामा जीटी रोड पर अपने आगे का सफ़र करने लगे। आई होप आपको ये कहानी बहुत पसंद आ रही है। इस कहानी को मैं पार्ट्स में कवर करूंगा। उम्मीद करता हूँ ये आपको अच्छी लगेगी। आज की वीडियो में बस इतना ही।